कुछ हिदायतें, सावधानियां और कुछ उपायों से संबंधित चर्चा करते हैं, इसको समझिएगा। शनि खाना नंबर दस में है, राहु की दृष्टि में है और वो केतु के साथ है। शनि दसवें घर में अपने घर का है, अच्छा ही है, केतु के साथ है, पापी हो गया, राहु की दृष्टि में है शनि तो जाति स्वभाव से भी मंदा हो गया और पापियों के टोले में भी आ गया। सबसे बड़ी चीज, अड़तालीस साल से पहले मकान ना बनाए, शनि के मंदे कामों से बचा रहे। राहु चार, अपनी बयालीस साल की उम्र तक टॉयलेट और छत के ऊपर काम ना कराए, अड़तालीस साल तक मकान ना बनाए और बयालीस तक राहु के पीरियड तक। लेकिन ये बयालीस तो मैंने बोल दिया राहु चार देख के। अब देखिए इसके थोड़ी से कुछ एक मिनट के लिए आ जाइए वर्षफल पे। ये इसका बासठवें साल का वर्षफल है। अब मेरे शब्द की बयालीस तक ना बनाए को पकड़ मत लेना, यहाँ तो आठवें घर में आ गया और टॉयलेट और छत की कंडीशन है राहु की, वो चार और आठ घर की है। तो किसी साल वर्षफल में भी जब राहु इस प्रकार का बैठ जाए चार या आठ में बयालीस के बाद भी, तब भी इस चीज की ध्यान रखनी है, उस साल भी ये काम नहीं कराना है। किसी साल विशेष में वर्षफल के अनुसार भी अगर राहु चार चौथे घर में और आठवें घर में आ जाए तो बयालीस वाली कंडीशन सिर्फ लगन के लिए है, लेकिन उसके बाद भी चौथे और आठवें में किसी साल में आ जाए तब भी ये काम ना करवाया जाए, ये ध्यान करिए। सबसे बड़ी बात <clears throat> ध्यान रखने वाली बात है, क्योंकि इसका राहु बिगड़ के बहुत बुरे हालात सालों तक खराबी कर देगा। इसलिए अब बात करेंगे चंद्रमा खाना नंबर तीन। <clears throat> देखिए बारहवें घर में दो ग्रह बैठे हैं, सूरज और बुध, और चंद्र बैठा है तीस, तीसरे घर में। मैं आप लोगों से विनती करूंगा, चौथे और, अ, माफ करना, बारहवें और तीसरे घर के संबंध पे आप लोगों को क्या इलम है, क्या जानकारी है, कोई मदद करेंगे मेरी? ये बारहवें घर से संबंधित तीसरे घर में मदद या दुश्मनी से संबंधित कोई माहौल है, उस विषय पे कोई भाई बोलना चाहेगा?
सर अ, अच्छा योग बनता है तीन और बारह में अगर ग्रह हो तो।
जी
सर अच्छा योग बनता है अगर तीन और बारह में ग्रह है तो वो आप, आपसी मदद करते हैं। ऐसे ही कुछ था सर खाना नंबर तीन की ग्रामर में।
थोड़ा सा और विस्तार दीजिए।
सर तीन में अगर ग्रह है और बा,
आप बोल रहे हैं <clears throat> लेकिन अभी सही जगह नहीं पहुँच पाए हैं। यहाँ पे बड़ा लोचा है, वो लोचा खुल जाएगा।
चार दस का धोखा है।
आप जी बोलिए।
सर, सब बारह में अगर कोई ग्रह है और तीन में अगर कोई ग्रह है तो वो आपस में चाहे दुश्मन ही है लेकिन वो अ, नंबर तीसरे घर को मदद ही देते हैं।
इस, इस कुंडली में मदद मिल रही है, नो डाउट,
जी।
लेकिन खाना नंबर तीन की एक कंडीशन है बहन जी।
सर अगर तीसरे घर में एक से ज्यादा ग्रह हो तो फिर अपनी भामी दोस्ती दुश्मनी कायम रखते हैं।
नहीं नहीं, तीसरे घर में एक ग्रह है तो बारहवें में चाहे कितने भी है मदद दे देंगे, लेकिन तीसरे में अगर एक से ज्यादा ग्रह हो गए तो माहौल सब पलट जाता है।
जी बिल्कुल।
ये कंडीशन ध्यान करिएगा रजनी जी।
तो वहाँ ही योग नहीं लगेगा।
वही ना सर, अपनी जो आपसी दुश्मनी दो, दोस्ती है वो बरकरार रखते हैं वो फिर।
फिर वही अपने जो भी उनकी दोस्ती दुश्मनी वाले हालात हैं, और उसमें क्या होगा, बारहवें घर के ग्रह अपने टाइम पीरियड में, ग्रह अपने टाइम पीरियड में, जैसे सूरज बाईस तेईस में, बुध चौंतीस पैंतीस में या सत्रह में, इस चंद्रमा का बाजा बजा देते और चंद्रमा के साथ अगर कोई और ग्रह होता, लेकिन यहाँ मदद देंगे क्योंकि अकेला ग्रह अगर तीन में होगा, ये ध्यान रख लीजिए। बारहवें में दो हो, चार हो, आठ भी हो जाए कोई समस्या नहीं है बारहवें घर में, लेकिन तीसरे में एक होना चाहिए तभी मदद है। अगर तीसरे घर में एक से ज्यादा ग्रह हो गए, मामला सब गड़बड़। तो तीसरे घर को सूरज और बुध से मदद मिल रही है, प्लस पॉइंट चंद्रमा के लिए एक। दूसरा प्लस पॉइंट, चंद्रमा का ग्यारहवें घर से संबंध मंगल और गुरु को देख रहा है। देखिए, मंगल और गुरु को भी सुधार कर रहा है और खुद बारहवें घर से मदद भी ले रहा है, अच्छे अच्छे। लेकिन चंद्रमा तीन की हिदायतों पे लोग गौर नहीं करते हैं। बहुत जबरदस्त हिदायतें हैं। और क्या है, ऐसे व्यक्ति की जब शादी हो, ऐसे व्यक्ति का जब ससुराल से ताल्लुक हो, ऐसे व्यक्ति के जब बेटा हो, ऐसे व्यक्ति के जब बेटी हो, चंद्रमा तीसरे घर का देखते ही सबसे पहले ये हिदायत, मेरा खुद का चंद्रमा खाना नंबर तीन का है, और जब मेरे बच्चों का जन्म हुआ तब वो काम मैं नहीं कर पाया, तो मैं आज उनके हर जन्मदिन पे करता हूं। ससुराल से ताल्लुक हुआ, कन्यादान नहीं कर पाया, कम उम्र में, मेरा बीस, बीस का भी नहीं हुआ था, साढ़े उन्नीस साल की उम्र में मेरी शादी हो गई। तो आज भी कहीं मतलब घर परिवार की बेटियों की शादी होती है, मामा परिवार में, बुआ के यहाँ, मौसियों के यहाँ, तो मैं कन्यादान करता हूँ। इस बात को समझ। चंद्रमा खाना नंबर तीन में हो तो सबसे ज्यादा जो ध्यान रखने वाली चीज है, इसको रट लीजिए बिल्कुल।
कि <clears throat> बेटे के जन्म पर सूरज के सामान का दान करना है। बेटे के जन्म पे सूरज के सामान का दान दान। दूसरा ऑप्शन, आपको पता नहीं था आपके बेटा हो चुका है, बेटे के जन्मदिन पे करते रहिए, ऐसे बेटे के जन्मदिन पे करते रहिए। इससे फायदा क्या होगा? <clears throat> परिवार बढ़ेगा और राहु केतु से संबंधित जो गंदी हवाएं हैं, बलाए बद जिसे बोलते हैं, उनसे बचाव होता रहेगा। बेटे के जन्म पे कर चुके हैं, बहुत अच्छी बात है, नहीं कर पाए हैं बेटे के जन्मदिन पे करवाते रहिए। बेटी के जन्म पे, अब बेटी बिटिया का जन्म हुआ, चंद्रमा का दान करिए। चंद्रमा का दान करेंगे, देखिए एक सूत्र और खोल देता हूं। अमूमन हमारे विद्वान मित्र बोलते हैं चंद्रमा तीन गरीब का हो, गरीबी देता है। मैं इसको नहीं मानता। और मेरा तो सूरज बुध चंद्र तीनों बैठे हुए हैं तीसरे घर में, मैं फिर भी नहीं मानता। चंद्रमा की मिट्टी खराब हो गई, अमावस का जन्म हो गया, मेरा पड़वा का है वैसे, लेकिन चंद्रमा तो हो गया ना, फिर भी मुझे परमात्मा की मेहर से कोई समस्या नहीं आती। मैं कैसे मान लूं भाई, समझिए बात को। मेरे जब बच्चों के जन्म हुए बहुत कम उम्र में हो गए थे, मेरा ब्याह जल्दी हो गया, तो मैं जब इतनी समझ नहीं रखता था, लेकिन आज मेरे बेटे बेटों के या बेटी के जन्मदिन पे मैं ये सारे काम करता हूं। जब नहीं कर पाया, आज ऑप्शन है। तो बेटी का जब भी जन्म हो और भूल हो गई है, बेटी हो चुकी है, बेटी के आने वाले जन्मदिन पे हमेशा हर जन्मदिन पे चंद्रमा का दान, चावल, चीनी, पानी, है ना। इससे क्या फायदा मिलेगा? आपके यहां धन दौलत की बरकत होगी, आपके यहां धन दौलत आएगा। पॉइंट समझिएगा। ससुराल से ताल्लुक, अब देखिए शादी होगी जब तो आपका पत्नी से ताल्लुक होगा प्रॉपर, लेकिन ससुराल से ताल्लुक तो भैया टीका लगन होता है पहले ही। आजकल तो एक दो दिन में ही काम निपटने लगे हैं, लेकिन कम से कम जब रिंग सेरेमनी चार से दस दिन पहले आज भी हो जाती है। मेरी तो हमारे जमाने में तो बहुत पहले हो जाती थी, महीनों महीनों साल साल में शादी होती थी। तो भैया जैसे ही ससुराल वालों ने रोका कर दिया आपका, आपको सगन दे दिया, टीका कर दिया, उसके बाद कन्यादान कर दीजिए ससुराल से ताल्लुक होने ऐसे। ये भी राहु केतु की जो बलाए बद है उससे बचाव करेगा। और राहु से तो ताल्लुक हुआ जी।
सर कन्यादान से मतलब?
कोई बोल रहा है, बोलिए।
कन्यादान से मतलब सर?
कन्यादान सिर्फ अपनी कन्या का दान नहीं होता। कन्यादान से मतलब है किसी गरीब की बेटी के कन्यादान में बैठिए जाके, जब पंडित वहां पे मंत्रोच्चारण कर रहा है, है ना, तो अंगूठा पकड़ के आप अपनी तरफ से गिफ्ट वगैरह, धन संपत्ति जो आपकी श्रद्धा है वो दीजिए उनको। वो नई गृहस्थी में जा रहे हैं, उस बच्ची का हाथ पकड़ के उस बर के हाथ में दीजिए, ये कन्यादान। जैसे आपकी शादी हुई, आपकी पत्नी को आपको सौंपा गया, ठीक है, वैसे आप किसी भी परिवार की, गरीब की, अपने किसी रिश्तेदार की बहन बेटी का भी कर सकते हैं, जरूरी नहीं है आपके तो बेटी जब होगी जब कर पाएंगे। किसी की भी कन्या का दान करिए, ऐसे ससुराल से संबंध हो जब। इसका बेनिफिट क्या है? बलाए बद, राहु केतु की बुरी हवाओं से बचाओ, उनके मंदे असर से बचाओ। और जैसे ही ब्याह हो, शादी शादी करके पत्नी अपने घर में लाते ही सबसे पहले बनावटी सूरज के वस्तु, गेहूं, गुड़, बनावटी सूरज, तांबा नहीं है बनावटी सूरज, तांबा ओरिजिनल है, उसमें चमक है सूरज जैसी, गेहूं या गुड़ में चमक नहीं है। इसलिए ब्याह होते ही जैसे ही आप पत्नी घर में आ गई, सूरज की, मसनूई सूरज की, बनावटी सूरज की वस्तुओं का दान करिए, आपका चोरी गरीबी से बचाव हो जाएगा। चंद्रमा की इन हिदायतों को आज तक मैंने किसी विद्वान, बहुत विद्वानों से मिलता हूं, कभी बात करते ही नहीं देखा। मैं इसलिए आपके आगे ये जोर लगा के बोल रहा हूं, ये उपाय इसके लिए बहुत ज्यादा जरूरी थे, इस बात को समझिए। शुक्र एक इश्क मोहब्बतबाजी से बचा रहे, सूरज बारह मिस्त्री जैसे काम ना करे, प्लास पेचकस लेके अपने घर में ही एसी कूलर कुछ भी खोल के बैठ जाए, गलती से भी ना करे इस तरीके से। और शनि के काम भी ना करे, शनिचर से संबंधित। मंगल बृहस्पति मुश्तरका, पिता दादा भाइयों से मिलजुल के रहे, इसके सारे कारोबार साझेदारी में हैं अभी भी। बृहस्पति ग्यारह अध्यात्मवादी रहे, धार्मिक रहे, दान धर्म पुण्य करता रहे, लोगों की पालना करता रहे। इस व्यक्ति को कोई बड़ी विपदा अभी तक जीवन में नहीं आई है और ये इसके आदत में शुमार है। मेरे से तो ये अभी पाँच छः साल पहले मिला है, लेकिन पहले से ही मैंने देखा है इसका स्वभाव ऐसा है और ये कई ज्योतिषियों के टच में रहा है। ये मेरे एक मित्र के माध्यम से मेरे साथ टच हुआ था, उसके बाद ये मेरे पास आया है। लेकिन ये ज्योतिष को बहुत प्रेम करता है और चंद्रमा तीसरे का भी ज्योतिष प्रेमी बनाता है, ये भी सच है। अब इसके हम बात करेंगे वर्ष फल पे। इस वर्ष फल में भी देखिए राहु थोड़ी बुराई दे रहा है, उसका उपाय आसानी से हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। शनिचर पांचवें घर में बुराई देता है, नो डाउट, लेकिन केतु के साथ है तो वो भी कोई बड़ी बुराई नहीं है। चंद्रमा छठे घर में है, खाना नंबर दो खाली है, आसानी से सुधर जाएगा, कोई घबराने की जरूरत नहीं है। लेकिन खाना नंबर दो को अब आप कहेंगे राहु, तो भैया यहाँ सूरज बैठा है ग्यारहवें घर में, राहु दो को नहीं देखेगा, राहु सेकंड हाउस को नहीं देखेगा आठवें घर से, सूरज बैठा है ग्यारहवें घर में, पॉइंट समझिए। तो अब करना क्या है, इस व्यक्ति को चाहिए सोना गले में डाले, काले नीले हरे, हरा बुध का हो गया, नीला राहु का हो गया, काला शनिचर का हो गया। पांचवें शनि अच्छा तो होता नहीं, लेकिन केतु के साथ है तो बड़ी बुराई कभी नहीं देगा इसको समझ। काले नीले हरे कपड़ों से दूर रहे इस तरीके से। बुध ग्यारहवें घर में है, बुध की बहुत सारी चीजें मंदा असर देती हैं, भभूत ताबीज वगैरह, इनसे दूर रहे, समझिए। सूरज ग्यारहवें घर में है, शराब मांस से दूर रहे, वो पहले से ही दूर है। और बुध का तो है ही गंडा ताबीज, भभूत वगैरह से दूर रहे। चंद्रमा छठे घर में है, चंद्रमा का दान ना करे, ऐसे बहुत मामूली सी चीजें। और राहु आठ है तो इस साल छत पे या टॉयलेट में कोई काम ना कराए। अब करना क्या है, चंद्रमा छह, दूसरा घर खाली है, मौका मिला हुआ है, राहु से घबराने की जरूरत नहीं है। मंगल और बृहस्पति की वस्तुएं, चना दाल, केसर, हल्दी, मंगल की शहद, सौंफ वगैरह मंदिर में, धर्म स्थान में रखता रहे कभी कभी। और अगर तिरतालीस दिन लगातार कर दे, फोर्टी थ्री डेज कंटिन्यू कर दे मंगल और बृहस्पति की चीज, तो संभव है कि तांबा, सूरज और बुध ग्यारहवें घर में है, तांबे का पैसा छेद करके गले में भी डाला जा सकता है। कभी कभी करेगा। अब यहाँ पे पॉइंट समझने की कोशिश करिएगा, मैं यहाँ पे कुछ सूत्र खोलना चाह रहा हूं, समझिएगा।
मंगल बृहस्पति के सामान कभी कभी ये धर्म स्थान में रखे तो माहौल अलग होगा। लेकिन अगर 43 डेज कंटिन्यू 43 दिन अगर ये मंगल और बृहस्पति की चीज मंदिर में रख देता है, धर्म स्थान में रख देता है, तो अच्छा हालात हो जाएगा। अब यहाँ पे एक सूत्र है, मैंने इतना बोला लेकिन अभी तक कोई बोला नहीं, क्या इसे मंदिर जाना चाहिए? बोलिए, थोड़ा सा ध्यान देना शुरू करिए, इसे धर्म स्थान जाना चाहिए? मनचंदा जी खोलिए खोलिए म्यूट जी, मनचंदा जी अनम्यूट होइए, अनम्यूट होइए, अनम्यूट, आवाज नहीं आ रही है आपकी, म्यूट हैं आप
नहीं जाना चाहिए सर।
जी। मनचंदा जी आप अन...
नहीं जाना सर, धर्म स्थान नहीं जाना चाहिए।
जी नहीं जाना चाहिए बिल्कुल। मनचंदा जी आप अनम्यूट होके बोलिएगा, आप म्यूट हो गए। हाँ, इसको धर्म स्थान में नहीं जाना चाहिए, बिल्कुल सत्य है। अब इसकी उम्र बासठ साल है। अब मैंने तो बड़े आसान सरल और शब्दों में बोल दिया कि बृहस्पति और मंगल की वस्तुएं मंदिर में रखे, है ना, बात समझना आप। मुझे उम्मीद थी कोई ना कोई टोकेगा, लेकिन इसको क्या करना है, इसके पिताजी तो अब है नहीं, बासठ साल की इसकी उम्र है, इसका भाई दो चार साल बड़ा है इससे। अगर ये अपने भाई से मंगल और बृहस्पति की चीजें मंदिर में रखवाए तो कैसा रहेगा? एक दूसरी बात, इसके पिता होते और पिता भी रख सकते थे तो कैसा रहेगा? अब बोलिए, इसका भाई रखे तो कैसा रहेगा?
इसका पिता रखे तो कैसा रहेगा? मनचाला जी आप अनम्यूट हो नहीं पा रहे हैं लग रहा है मुझे।
हाँ हाँ जी सर, हाँ जी, हाँ जी, हो गया, हो गया, वो बटन नहीं, हाँ जी, हाँ जी।
आ गई? ओके बोलिए। अब मैंने एक सूत्र बोला है कि ये तो जा नहीं सकता, इसका भाई रख सकता है, पिता रख सकता है।
सर जी, भाई अगर चने की दाल रखा है तो वो काम चल जाएगा, या फिर पिता जो है वो मीठा कोई सामान रखा है तो काम चल जाएगा। वो आपका दिया हुआ एक सूत्र याद आ गया मुझे।
मैं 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 इसीलिए इस सूत्र को आराम से खोल रहा हूं और टोक के खोल रहा हूं आप लोगों को।
<laughs> जी।
एक्चुअली क्या है, जब भी हम किसी ग्रह से संबंधित आसिया यानी कि वस्तु का उपाय करना हो, जैसे शुक्र का उपाय पत्नी का सहयोग लीजिए, चंद्र का उपाय माता का सहयोग लीजिए, केतु का उपाय बेटे का सहयोग लीजिए, बुध का उपाय बहन बेटी नहीं है तो भतीजी का सहयोग ले लीजिए। अब यहाँ पे बृहस्पति मंगल है, अब ये तो अच्छा लगेगा नहीं कि भाई और बाप दोनों को दौड़ाएं, अब इनके तो पिता भी नहीं है। अगर साथ में घर में अकेला मंगल होता तो मैं कुछ और उपाय करवाता, लेकिन मंगल बृहस्पति है तो मैंने एक सोने की चेन डालने के लिए बोल दिया और बोल दिया कि अपने भैया से बोलिए तिरतालीस दिन लगातार मंगल और बृहस्पति की वस्तुएं धर्म स्थान में रखते रहें। अब पॉइंट समझिए, तिरतालीस दिन कंटिन्यू करना यानी कि ग्रह धर्म स्थान में कायम कर लेना हो जाएगा। और जैसे ही मंगल बृहस्पति के तिरतालीस दिन होते हैं तो तांबे का पैसा छेद करके भी ये सज्जन गले में डाल सकते हैं। और राहु का विसर्जन तो करना ही पड़ेगा, और राहु का विसर्जन ही नहीं करना, पाताल की लहरें खाना नंबर छह और आठ <clears throat> ये ज्यादा मंदा असर होता है। इस राहु को बड़ा खुश करना बहुत जरूरी होगा। <clears throat> इस राहु को <clears throat> बहुत ज्यादा सॉफ्ट टारगेट मिला हुआ है छठे घर में चंद्रमा। तो मैंने इनको क्या उपाय करवाया, राहु का विसर्जन के अलावा भी वाल्मीकि समाज के लोगों को खाना खिलाइए। हमारे जो सफाई कर्मचारी होते हैं वाल्मीकि समाज के, खाना खिलाइए भरपेट सम्मान के साथ। खाना खिलाने के बाद उनको आइसक्रीम या कुल्फी दूध की खिलाइए। कुछ समझने की कोशिश करिए क्या बोला हूं मैं। खाना, खाना से उनकी पालना हो गई। खाने के बाद उनको ज्यादा से ज्यादा आइसक्रीम या कुल्फी खिलाइए, इससे क्या होगा, ठंडक आएगी, रिलैक्स, कंफर्टेबल, उसमें मीठा भी है।
अब ये आपने खाना खिला के पेट भर दिया, आइसक्रीम खिला के उनको कूल कूल कर दिया राहु महाराज को। चलते समय उनको रात के एंजॉय का काम करवाइए, दारू की बोतल दीजिए। और राहु की एक और वस्तु है छाता, छतरी, अम्ब्रेला, वो दे दीजिए। तो आपने उनकी पालना की, खिलाया, उनको खुश किया, उनके दिमाग को ठंडक दी, कुल्फी। जाते समय राहु तो शौकीन आदमी है ना, रात को अपने पैग मारेगा, है ना, दारू पिएगा और फटकार के बढ़िया नींद लेगा और छाता अपने घर में ले जाके रख लेगा। राहु के लिए जब भी कोई राहु बड़ी बुराई पे आ जाए और आपके काबू में ना आए, जब भी आपको लगे कि राहु काबू में नहीं आ सकता है, राहु बिगड़ा हुआ है, राहु किसी ना किसी ग्रह से संबंधित बड़े लॉस दे ही देगा, तो राहु का जो नॉर्मल उपाय है वो करवाने के बाद ये उपाय आप बेफिक्र होकर करवा सकते हैं। और मैं कम से कम 10 12 15 क्लाइंट को ये उपाय लिख के देता हूँ। महीने में इतने टेवे ऐसे होते हैं जहां मैं राहु को इस उपाय से ठंडा कर पाता हूँ। ऐसा अब कौन बताएगा इस उपाय के संबंध में कोई चर्चा करना चाहे?